Hello my lovely student, welcome to class first. आज हम लोग हिंदी साहित्य में लेसन फाइव पढ़ेंगे, जिसका नाम है विजयादशमी। आज हम लोग विजयादशमी यानी कि दशहरे के बारे में इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज दशहरा है, लोग इसे विजयादशमी भी कहते हैं। यह त्यौहार पूरे देश में मनाया जाता है। आज के दिन श्री राम ने लंका के राजा रावण को मारा था। रावण दुष्ट और दुराचारी था। उसने श्री राम की पत्नी सीता का हरण कर लिया था। चलिए पहले यहाँ तक समझते हैं। बच्चों, दशहरे को विजयदशमी भी कहते हैं। यह त्यौहार पूरे देश में मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है बच्चों? क्योंकि आज के दिन जो श्री राम थे उन्होंने लंका के राजा रावण को मारा था, जो कि बहुत ही दुष्ट और दुराचारी व्यक्ति था। दुराचारी कहते हैं ऐसे व्यक्ति को जो दूसरों के साथ बहुत गलत व्यवहार करता है, उसे कहते हैं दुराचारी। उसने क्या किया था? उसने श्री राम की पत्नी यानी कि सीता का हरण कर लिया था, मतलब उन्हें किडनैप कर लिया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। श्री राम अयोध्या के राजा दशरथ के पुत्र थे। राजा दशरथ की तीन रानियां थीं, कौशल्या, सुमित्रा और कैकेयी। उनके चार पुत्र थे, राम, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न। राम कौशल्या के पुत्र थे। वे भाइयों में सबसे बड़े थे। राजा दशरथ उन्हें अपना राजपाट सौंपना चाहते थे, पर रानी कैकेयी को यह पसंद ना था। उसने राजा दशरथ से अपने पुत्र भरत के लिए राज्य और राम के लिए चौदह वर्ष वन में बिताने का वर मांगा। चलिए बच्चों, यहाँ तक समझते हैं। जो श्री राम थे वो अयोध्या के राजा दशरथ के पुत्र थे, यानी कि उनके बेटे थे। और राजा दशरथ जो थे उनकी तीन रानियाँ थीं। उनके क्या नेम थे? कौशल्या, सुमित्रा और कैकेयी। और राजा दशरथ के चार पुत्र थे जिनका नाम था राम, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न। राम जो थे वो कौशल्या के बेटे थे और भाइयों में वो सबसे बड़े थे। इसलिए जो राजा दशरथ थे वो चाहते थे कि वो अपना राजपाट यानी कि अपना काम और कारोबार राम को सौंप दें। क्यों? क्योंकि वो सबसे बड़े थे, इसलिए वो अपनी जिम्मेदारी अपने बड़े बेटे यानी कि राम को देना चाहते थे। लेकिन जो रानी कैकेयी थी उन्हें यह बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। तो उन्होंने क्या करा, उन्होंने राजा दशरथ से अपने पुत्र भरत के लिए राज्य मांगा। मतलब उन्होंने जो पूरा राज्यपाट था वो भरत को देने की बात कही और साथ ही साथ यह भी कहा कि वो राम को चौदह वर्ष यानी कि चौदह साल के लिए वन यानी कि जंगल भेज दें।
राम अयोध्या छोड़कर वन चले गए। उनके साथ उनकी पत्नी सीता व छोटे भाई लक्ष्मण भी थे। वन में निवास के दौरान रावण ने सीता का हरण कर लिया। इस कारण राम ने रावण से युद्ध किया। रावण का छोटा भाई विभीषण था। वह एक सदाचारी व्यक्ति था। वह ईश्वर का भक्त था। उसने अपने दुराचारी भाई रावण का साथ छोड़कर राम की सहायता की। इस युद्ध में हनुमान ने भी राम की बहुत मदद की। युद्ध में रावण मारा गया। राम जी ने अपनी पत्नी सीता को वापस पाया।
तो बच्चों, अभी के लिए इतना ही। इस पैराग्राफ को हम लोग नेक्स्ट क्लास में समझेंगे और आगे का चैप्टर भी नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे और समझेंगे। तो अभी के लिए इतना ही। Thank you so much for watching. Stay home, stay safe.